हमने तय किया है कि भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनते ही एच चार प्रतिसत मुस्लिम आरक्षन हम समाप्त कर देंगे और एच चार प्रतिसत मुस्लिम आरक्षन का जो सीट बचता है वो ST, OBC और ST में देकर उनको न्याय करने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेगी मुझे बताओ भाई हैद्राबाद विमोचन दीन मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए जोड से बोलो मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए निजाम के राच से रजाकारों से तेलंगाना को मुक्ती मिली इसकी स्वुरूती रखनी चाहिए या नहीं रखनी चाहिए ए ओवेसी के डर से केसी यार हैद्राबाद विमोचन दीन नहीं मनाते मगर हम नहीं डरते ओवेसी से आप बादपा सरकार बना दो हिद्राबाद विमोचन दीन को हम स्टेट डे के रूप में मनाने का काम भारतिय जनता पार्टी करेंगे ये ओवेसी साब जो है वो तुरुष्टी करन करने में से बाज नहीं आते हैं इनकी चुनाव का चिनह कार है कार है ना मगर कार का स्टीरी ना ओवेसी के कार का स्टीरेंग ना केसी आर के पास है ना के टी्र के पास है ना कवीता के पास है कार का स्टियरिंग ओवेशी के पास है ओवेशी के पास है ओवेशी के पास है ये तेलंगाना की कार ठीक चल सकती है ओवेशी के आथों में जोर से बोलो चल सकती है भारतिय जंता पार्टी की सरकार बनाईए हम तेलंगाना को परिवारवाद से के सी आर की पार्टी बी आरेस और कॉंग्रेस और ओवेसी की पार्टी मजलिस ये तीनो 2G, 3G और 4G पार्टिया हैं अरे यार समझे बगर आप हाथ खड़ा कर देते हो ताली बजाते हो मैं समझाओ क्यों 2G, 3G, 4G समझाओ देखें 2G मतलब KCR और KTR, 2G जनरेशन हुआ या नहीं हुआ 3G जनरेशन मतलब OVC के दादा जी, उनके पिता जी और OVC, 3G हुआ या नहीं हुआ और 4G का मतलब है जवालाल नेरू, इंदिरा गांदी, राजिव गांदी और राहूल बाबा, 4G हुआ या नहीं हुआ